हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। आज शाम की क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि मैं आपको काफ़ी दिन से बता रहा हूं कि करंट अफेयर की क्लासेज आपकी स्टार्ट करने वाले हैं, तो दोस्तों आज ये आपकी पहली करंट अफेयर की क्लास है। सुबह की क्लास में मैंने आपको सुपर टेट के सिलेबस के बारे में बताया था और आज से आपको डेली एक क्लास डेली करंट अफेयर पर आधारित मिलेगी। बिल्कुल टॉप टेन या टॉप फिफ्टीन जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं सभी को हम लोग एक एक करके कवर करते रहेंगे। आज है पंद्रह जनवरी, मकर संक्रांति है और साथ ही साथ दोस्तों आज एक आपका दिवस भी है, इंडियन आर्मी डे। आज के आपके तीन क्वेश्चन यहाँ से कंप्लीट हो गए। चलिए अब देखते हैं पहले क्वेश्चन से। सभी क्वेश्चंस आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। अपने नोट्स तैयार करते रहिए या इन क्लासेस की पीडीएफ आप टेलीग्राम ग्रुप से प्राप्त कर सकते हैं। चलिए देखते हैं पहले क्वेश्चन से। बहुत अच्छे क्वेश्चन है, सटीक क्वेश्चंस को देखते रहिए, शेयर करते रहिए। तो दोस्तों अभी हाल ही में कोलकाता पोर्ट का नाम क्या रखा गया? कोलकाता पोर्ट जो कि पश्चिम बंगाल में स्थित है, साथ ही साथ अभी नरेंद्र मोदी जी यहाँ पर गए थे जिन्होंने कोलकाता पोर्ट का नाम बदलकर कुछ अलग कर दिया था। अब क्या इसका नाम किया गया? Atal Bihari port, Arun Jaitley port, Shyama Prasad Mukherjee port या फिर सुषमा स्वराज पोर्ट। तो दोस्तों इसका नाम रखा गया है सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट इसका नाम बदलकर कर दिया गया है, जो कि पहले कोलकाता पोर्ट के नाम से जाना जाता था और ये नाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने परिवर्तित किया है, जो कि अभी पश्चिम बंगाल दौरे पर गए हुए थे। सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, कीमिया अलीजादेह किस देश की खिलाड़ी हैं जिन्होंने अभी देश छोड़ने की घोषणा की? तो दोस्तों अभी कल की ही बात है, कीमिया अलीजादेह ये किस देश की खिलाड़ी हैं? ये ओलंपिक विजेता खिलाड़ी हैं। इन्होंने ओलंपिक जो आपका रियो ओलंपिक हुआ था दो हज़ार सोलह में, उसमें इन्होंने कांस्य पदक जीता था और खेल का नाम था ताइक्वांडो। ताइक्वांडो में इन्होंने पदक जीता था। अभी इन्होंने देश छोड़ने की घोषणा की है। ये किस देश से संबंधित हैं? इराक, ईरान, बांग्लादेश या फिर सीरिया। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ईरान के ये खिलाड़ी हैं और इन्होंने देश छोड़ने की घोषणा कर दी है। वहाँ के कुछ आंतरिक हालात और साथ ही साथ राजनीतिक कुछ कारणों से इन्होंने देश छोड़ने की घोषणा कर दी है। अगला थर्ड नंबर क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी हाल ही का क्वेश्चन है कि किस खिलाड़ी को बीसीसीआई ने पॉली उमरीगर पुरस्कार से सम्मानित किया। बीसीसीआई में अभी एक कुछ प्रमुख अवार्ड प्रदान किए गए थे, एक प्रोग्राम चल रहा था जिसमें एक अवार्ड का नाम था पॉली उमरीगर पुरस्कार। पॉली उमरीगर अवार्ड ये किसको दिया गया? मोहम्मद शमी को, हरभजन सिंह को, जसप्रीत बुमराह को या फिर कुलदीप यादव को। थर्ड नंबर क्वेश्चन है और इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। जसप्रीत बुमराह को पॉली उमरीगर पुरस्कार प्रदान किया गया है। याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम सिलेक्टेड क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आते हैं और डेली आपको क्लास मिलेगी।
और आप लोग करें कमेंट बॉक्स में टाइम बताइएगा, ठीक उसी समय पर डेली आपको क्लास प्रोवाइड कराई जाएगी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के सुल्तान कबूस उल बिन इनका नाम है के निधन पर भारत में एक दिन का राजकीय शोक घोषित किया गया? तो दोस्तों किस देश के सुल्तान है, अभी इनका शायद तेरह या बारह तारीख को निधन हो गया था, उसके बाद एक दिन का राजकीय शोक घोषित किया गया। सबसे पहले तो समझिए दोस्तों राजकीय शोक क्या होता है। तो राजकीय शोक में झंडे को आधा झुका रखा जाता है, आधा झुका हुआ झंडा फहराया जाए तो वो राजकीय शोक के अंतर्गत आता है। अब ये किस जगह के सुल्तान थे जिनका नाम कबूस था? ओमान, ईरान, सऊदी या फिर इसके अलावा आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ओमान के सुल्तान कबूस उन विन इनका नाम था, जिनका भी लगभग 80 साल 79 वर्ष की में इनका निधन हो गया। साथ ही साथ इनके जो उत्तराधिकारी इनका कोई नहीं था क्योंकि इनकी शादी नहीं हुई थी, तो इनके चचेरे भाई वो इस समय उत्तराधिकारी के तौर पर वहाँ के सुल्तान नियुक्त कर दिए गए हैं, जो कि इन्होंने एक बंद पर्चे में लिखकर रख दिया था। तो ये भारत के बहुत ही अच्छे मित्र के रूप में थे, जिसलिए भारत ने एक दिन का राजकीय शोक अपने यहाँ पर घोषित किया था। तो इसका ए नंबर ऑप्शन सही हो गया। आगे बढ़ते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन पर, देखिए जल्दी से। तो क्वेश्चन देखिए, अभी हाल ही में किस देश के यात्री विमान बोइंग को ईरान ने अनजाने में हमला करके गिरा दिया? तो दोस्तों अभी काफ़ी दिन से, लगभग एक दो हफ्ते से ईरान अमेरिका के बीच बहुत ही विवाद चल रहा है, लगभग युद्ध के हालात बने हुए हैं, जिसके कारण पहले यूएसए ने ईरान पर हमला किया, इसके बाद ईरान ने भी इराक में स्थित उसके कई अड्डों पर मिसाइल के माध्यम से हमला किया। हालांकि कोई इसमें नुकसान नहीं पहुंचा, लेकिन इसी गलती की वजह से अनजाने में एक यात्री विमान पर ईरान ने सुबह सुबह अभी तीन दिन पहले हमला कर दिया था, जिसमें लगभग एक सौ छिहत्तर से एक सौ अस्सी यात्रियों के साथ सभी जो क्रू मेंबर थे सभी की मृत्यु हो गई थी, सभी का निधन हो गया था। वो किस देश से संबंधित था? विमान का नाम पूछा गया, किस देश का विमान था? कनाडा, रूस, इराक या फिर यूक्रेन। तो दोस्तों इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। यूक्रेनी विमान था जो कि ईरान से उड़ान भरने भर चुका था और इसी पर हमला कर दिया। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला सेवन नंबर क्वेश्चन है, सिक्स नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य के केंद्र सरकार के किस राज्य ने केंद्र सरकार के द्वारा बनाए गए नागरिकता संशोधन एक्ट सीएए को चुनौती देते हुए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की? तो ये दोस्तों किस देश की घटना है, किस राज्य की घटना है, किस प्रदेश ने इस पर याचिका दायर की है? सीएए ये आपका नागरिकता संशोधन एक्ट अभी जो पास किया गया 10 जनवरी को, इसमें राष्ट्रपति के शासन के बाद पूरे देश में इसको लागू कर दिया गया है और इसके विरोध में चलते हुए किस राज्य की सरकार ने सुप्रीम कोर्ट ने याचिका दायर की है? तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? पश्चिम बंगाल, केरल, मणिपुर या फिर तेलंगाना। तो इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। केरल में इसको लेकर याचिका दायर कर दी है सुप्रीम कोर्ट में, जिसकी सुनवाई भी होने वाली है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। सीएए से संबंधित आपके दो तीन क्वेश्चन आगामी सभी परीक्षाओं में जरूर पूछे जाएंगे।
अगला क्वेश्चन है, भारत के किस स्मारक को शंघाई सहयोग संगठन एससीओ ने आठवें अजूबे के रूप में शामिल किया है? तो दोस्तों भारत का इनमें से कौन सा स्मारक है? स्टैचू ऑफ यूनिटी, राम मंदिर, लाल किला या फिर इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों एससीओ एक ये शंघाई सहयोग संगठन है जिसमें कि जो विश्व के अजूबे हैं उनमें आठवें अजूबे के रूप में भारत के किस स्मारक को शामिल किया गया? तो इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, स्टैचू ऑफ यूनिटी, जो कि अभी कुछ समय पहले गुजरात में बनाया गया है। इसकी लंबाई जो है वो एक सौ बयासी मीटर है। ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की एक स्टैचू बना है, मूर्ति बनी है, जो कि स्टैचू ऑफ यूनिटी के नाम से जाना जाता है। इसे आठवें अजूबे के रूप में शामिल किया गया है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा, आपका एक नंबर यहाँ से पक्का हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन पर। विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2020 का आयोजन कहाँ पर किया गया? वाशिंगटन या फिर कुआलालंपुर, ढाका या फिर अबू धाबी। तो दोस्तों विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन जो है, इसका जो इस समय सम्मेलन चल रहा है, आयोजित किया जा रहा है, इसमें लगभग आपके 170 देशों से लोग शामिल हो रहे हैं। लगभग 30,000 से 40,000 लोग आने की उम्मीद है। और इसका जो थीम है महत्वपूर्ण है, rethinking global consumption production and investment. ये एक आयोजन सम्मेलन किया जा रहा है जिसका थीम ये रखा गया है और ये आपका आयोजित किया जा रहा है अबू धाबी में। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2020, नाम याद कर लीजिएगा। ईवीएस के साथ ही साथ अन्य क्लासेस में भी पूछा जाने वाला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने हाल ही में किस योजना का शुभारंभ किया? तो स्मृति ईरानी ने इनमें से किस योजना का शुभारंभ हाल ही में किया था? सारथी, यशस्विनी, संगिनी या फिर शाश्वत? जल्दी से बताइएगा दोस्तों। तो ये महिलाओं से संबंधित योजना है जो कि महिला स्वयं सहायता समूह को सहायता प्रदान करने के लिए बनाई गई योजना है। तो ये आपके केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी जी ने गोवा में, कहाँ पर? गोवा में एक सम्मेलन के द्वारा एक प्रोग्राम के माध्यम से इसका शुभारंभ किया है। इस, इसका नाम है यशस्विनी। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और इस योजना के तहत महिला स्वयं सहायता समूह को पाँच लाख रुपए तक की रकम बिना ब्याज के दी जाएगी। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और इसके साथ ही साथ एक अन्य चीज़ का भी इन्होंने उस समय उद्घाटन किया था, वो थी स्वास्थ्य सखी प्रोजेक्ट। ये आपका मोबाइल ब्रेस्ट कैंसर स्क्रीनिंग की पहल को लेकर स्मृति ईरानी जी ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया था। याद रखिएगा, दोनों महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, दोनों का ही शुभारंभ इन्होंने गोवा से किया। अगला टेन नंबर क्वेश्चन है। इसके साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि क्लास के एंड में आपसे क्वेश्चन भी पूछा जाएगा जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो सभी क्लासेस को देखते रहिए, शेयर करते रहिए, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन ढूंढ कर ला रहे हैं। हाल ही में विमोचित कर्म योद्धा ग्रंथ पुस्तक किसके जीवन पर आधारित है? तो दोस्तों अभी कुछ दिन पहले कर्म योद्धा, कल की बात है, कर्म योद्धा पुस्तक का विमोचन किया गया और ये अमित शाह जी के द्वारा किया गया। गृह मंत्री अमित शाह जी ने इसका विमोचन किया था। तो ये पुस्तक जो है किसके जीवन पर आधारित है? नरेंद्र मोदी, लाल कृष्ण आडवाणी, सोनिया गांधी या फिर योगी आदित्यनाथ। तो कर्म योद्धा ग्रंथ पुस्तक जो है ये नरेंद्र मोदी जी के जीवन पर आधारित एक पुस्तक है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। याद करते रहिए, देखते रहिए। अगला इलेवन नंबर क्वेश्चन है, पूरा आपको समझाते हुए आगे बढ़ रहे हैं। देश में तेईसवें राष्ट्रीय युवा उत्सव का आयोजन लखनऊ में किसके सम्मान में किया गया? तो दोस्तों तेईसवां राष्ट्रीय युवा उत्सव चल रहा है लखनऊ में, जो कि आपका बारह जनवरी को प्रारंभ हुआ था और ये सोलह जनवरी तक चलने वाला एक ये सम्मान समारोह या एक उत्सव है। ये किसके सम्मान में किया गया? लाल बहादुर शास्त्री, सरदार पटेल, स्वामी विवेकानंद या फिर जवाहरलाल नेहरू। आप सभी को मालूम होगा बारह जनवरी विश्व युवा राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद जी के जयंती के उत्सव में। इसी दिन से ये सम्मेलन प्रारंभ हुआ था और इन्हीं के जो स्वामी विवेकानंद जी के ही सम्मान में इसका आयोजन किया जाता है। इसका आपका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अंतिम क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस राज्य में प्रसिद्ध परशुराम कुंड मेला का आयोजन किया गया? किस राज्य में इसका किया गया? परशुराम कुंड मेला, ये लोहित नदी है, इसके तट पर स्थित ये परशुराम कुंड, यहाँ पर परशुराम कुंड मेला जो कि हर साल मकर संक्रांति पर लगता है, ये किस जगह की बात है? बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश या फिर अरुणाचल प्रदेश। आप सभी को मालूम होगा लोहित नदी जो है कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में है। वहीं पर परशुराम कुंड में परशुराम कुंड मेला का आयोजन किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। याद कर लीजिएगा, आज के आपके बारह क्वेश्चन कंप्लीट हो गए और इसी प्रकार की डेली क्लासेस को पाने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अब आज का आपका क्वेश्चन है, सशस्त्र भूतपूर्व सैनिक दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में अपने आंसर करिएगा। क्लास पसंद आए तो एक कमेंट करके जरूर बताइएगा ताकि आप लोगों का सहयोग मिलता रहे, मनोबल बढ़ता रहे और आपके लिए इसी प्रकार की क्लासेज आती रहे। एक क्लास सुबह मिलेगी, एक क्लास शाम को। सुपर टेट की क्लासेज आपकी कल से प्रारंभ हो जाएंगी। All the best, thank you दोस्तों।